ओम नमो नारायणाय नमः। आप सभी पर भगवती लक्ष्मी नारायण की कृपा आप सभी पर बनी रहे। इसी शुभकामना के साथ आज के इस वीडियो में एक नई जानकारी के साथ आप सभी के बीच में चलिए चर्चा करते हैं कि आखिर मृत्यु सभी की निश्चित है। जो जन्मा है उसकी मृत्यु अवश्यंभावी है। जो जन्मा है उसकी मृत्यु निश्चित है और जिसकी मृत्यु हो गई है उसका जन्म भी निश्चित है, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। देहिनो अस्मिन्यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिर्धीरस्तत्र न मोहयति। अर्थात ये हमारा जो शरीर है ये परिवर्तनशील है, लेकिन हमारी आत्मा हम कभी नहीं बदलते। जैसे कि हमारा कोई नाम हो जाता है तो वही नाम जन्म से लेकर मृत्यु तक बना रहता है और हमारा शरीर बिल्कुल परिवर्तित हो, हो जाता है। जैसे कि हमारा बचपन का शरीर, फिर युवावस्था का, फिर वृद्धावस्था का बिल्कुल ही बदल जाता है, लेकिन फिर भी हम कहते हैं हम हैं हम, अर्थात हम अपने को स्वीकार करते हैं कि हम नहीं बदले। यही बात तो आपको समझना है। और जो जन्मा है उसकी मृत्यु निश्चित है, इसलिए मरे हुए का शोक नहीं करना चाहिए और जो जन्मा है उसकी बहुत ज़्यादा खुशी मनाने की आवश्यकता नहीं है। तो शुभ अशुभ हमारे जो कर्म हैं उसी के द्वारा हमारे शरीर से अच्छे बुरे रूप में प्राण निकलते हैं। जो अच्छे कर्म करते हैं उनके प्राण बहुत आसानी से निकलते हैं, लेकिन जो दुष्कर्म करते हैं, पूर्व जन्म का भी हो सकता है, तो वो बहुत ही दर्द से, बहुत पीड़ा से उनके प्राण निकलते हैं। मनुष्य के शरीर में ये छिद्र होते हैं, जैसे कि दो नासिका, नासिका एक है लेकिन दो छिद्र हैं, दो कान, दो आँख, लिंग, गुदा, मुख और ब्रह्मरंध्र। जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है उसके प्राण ऊपर के छिद्रों से निकलते हैं और कोई विशेष कष्ट नहीं होता है। जैसे हाथी के गले से माला खिसक जाती है, जैसे हाथी को पता नहीं चलता, उसी प्रकार सत्कर्म, दान, धर्म, पूजा, भगवत आराधना, सत्य कर्म करने वाले व्यक्ति के प्राण हाथी के गले से माला के समान निकल जाते हैं। और नहीं तो मृत्यु के समय तो इतना दर्द होता है जैसे कि लाख हजार बिच्छू एक साथ काटें। शास्त्रों में भी वर्णन है कि जन्मत मरत दुसह दुख होई। आ, तो जन्मते और मृत्यु के समय इतना दुख होता है जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। एक कांटा चुभता है तो हमें कितना दर्द होता है, फिर इस शरीर से प्राण ही निकलता है तो कितना दर्द होता होगा। परंतु जो साधक होते हैं, जिनके मुंह से ब्रह्मरंध्र से प्राण निकलते हैं, वहाँ से शरीर का द्रव निकल जाता है, उसे कष्ट नहीं होता है। लेकिन आपने देखा होगा जिनके अधो मार्ग से जैसे कि मलमूत्र का त्याग भी हो जाता है, इस तरह से अगर आप किसी के रूप को देख रहे हैं मृत्यु के समय कि मलमूत्र का त्याग कर दिया तो अवश्य ही वो चला जाता है नरक। परंतु जो जिनके ऊपर के भाग से, जैसे मुंह इत्यादि, कान से, नाक से अगर प्राण निकलते हैं तो फिर वो भगवान के धाम या स्वर्ग लोक की यात्रा को तय करता है। इसलिए हमेशा ही शुभ कर्म करिए, मानव जीवन को सतोगुणी बनाइए, इससे भगवान प्रसन्न होंगे और आपके जीवन में शुभ कल्याण होगा। ये जीवन, मनुष्य जीवन केवल खाने कमाने के लिए नहीं मिला है। ये मनुष्य जीवन हमें सत्कर्म और सुंदर कर्म करके इस संसार से विदा होने के लिए मिला है। यही शरीर नर्क स्वर्ग द्वार है। आपने देखा होगा इस शरीर से ही कि जब कोई सत्कर्म करता है तो यहाँ सम्मान प्राप्त होता है, जब कोई दुष्कृत कर्म करता है तो उसे पुलिस इत्यादि पकड़ कर ले जाती है। तो जब यहाँ कोई माफ़ी नहीं है आ, तो वहाँ तो कोई परमात्मा के घर, वहाँ तो कोई घूस भी नहीं चलती। इसलिए आपका सत्कर्म ही आपके लिए सबसे बड़ा सर्टिफिकेट है। इसलिए उस सर्टिफिकेट को बनाए रखिए और अधिक से अधिक शुभ कर्म करिए, जिससे आपको भी अंत समय में कष्ट ना हो, क्योंकि मृत्यु आ रही है, चल चुकी है। हम भले ही कहीं बैठे हों, लेकिन हम सभी शास्त्रों के अनुसार काल के मुख के ग्रास हैं। काल ब्याल मुख ग्रास त्रास निर्णास हेतवे। तो इसलिए अपने मनुष्य जीवन को भगवान की भक्ति में, परमात्मा की भक्ति में लीन रखिए और शुभ कर्म इस संसार के कर्म भी करते रहिए। करते कर्म करो विधि नाना और मन राखो जहाँ कृपा निधाना। इस शरीर से संसार के कर्म करो, शुभ कर्म करो, शास्त्रवत करो, परंतु इस मन को भगवान के चरण कमल में लगाए रखो। परमात्मा का भजन करिए, शुभ कर्म करिए, यही आपके लिए आपका सुख दुख हानि लाभ जीवन मृत्यु का कारण बनेगा। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, बने रहिए। जय श्री हरि।